तो वहीं केंद्रिय मंत्री जोति रादेते सिंधिया की मा मादवी राजे सिंधिया का इम्स में निधन हो गया। उन्होंने सुभा करीब साढ़े नौ बजो अंतिम सास ली। सिंधिया परिवार की राजमाता बीते कुछ दिनों से दिल्ली एम्स में वेंटिलेटर पर थी। मादवी राजे का पिछले तीन महीने से दिल्ली के प्रमुक अस्पताल में इलाज चल गा था। और वो निमोनिया के साथ साथ सेपसिस से भी पीडित थी। पिछले दिनों तीसवे चरण के मतदान से ठीक पहले ही उनकी ज्यादा तवियत बिगड़ने की वज़ा से दिल्ली एम्स में भरती किया गया था। दिल्ली में निधन के बाद माध्वी राजे के पार्थिव शरीव कौन्तिम संसकार के लिए मध्या प्रदेश के ग्वालियव लाया जाएगा। माध्वी राजे के निधन पर सीएम डॉक्टर मोहन यादर पूर्व सीएम कमलनाथ समेत कई नेताओं ने दुख चताया है। पर बाद आज सुभा करीब 9.28 मिनट के आसपास उनका निधन हो गया और आज उन्होंने दिल्ली के एम्ज अस्पतार में अंतिम सास ली। साथी आपको ये भी बता दे कि नेपाल के राजगराने से भी उनका संबंद जोड़ा जाता है।